हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज हम बात करते हैं एनालिटिकल पैराग्राफ की, जो कि class 10th CBSE के पेपर में अभी अभी ऐड किया है लास्ट ईयर सीबीएसई ने। सो English के पेपर में सेक्शन बी राइटिंग में आपका ये क्वेश्चन आता है 5 मार्क्स का। सो एनालिटिकल पैराग्राफ क्या होता है? जो भी आपको टेबल, चार्ट, ग्राफ जो उसकी फॉर्म में डेटा दिया होता है उसको आपको बड़े ही ध्यान से एनालाइज करना है और उसको देखना है और समझना है, और फिर उसके बाद उस पर उसी इंफॉर्मेशन, उसी डेटा के बेस पे आपको एक पैराग्राफ लिखना है, सिंगल पैराग्राफ की फॉर्म में लिखना है। उसमें आप, आपने उसको ऐसे की फॉर्म में नहीं लिखना है कि इंट्रोडक्शन अलग, बॉडी अलग और कंक्लूजन अलग, एक ही पैराग्राफ में अगर आप अच्छे से फॉर्मेट को फॉलो करेंगे तो you can get 5 out of 5। चलो देखते हैं एनालिटिकल पैराग्राफ। तो अभी जो हमने टॉपिक लिया है, सैम्पल क्वेश्चन जो लिया है हमने, impact of lockdown and COVID nineteen current topic है। सो चलिए देखते हैं कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सो, यहाँ पे ये क्वेश्चन है, the recent pandemic has had an adverse effect on every facet of life. अब ये पेंडेमिक क्या है, you better know now. Pandemic मतलब ये जो अभी कोरोना की बीमारी हाल ही में आई है, पूरे वर्ल्ड वाइड ये फैली है। सो, इसका एडवर्स इफेक्ट, एडवर्स इफेक्ट मतलब नेगेटिव इम्पैक्ट लोगों पे हुआ है। इसका बहुत ही जो है गलत लोगों के ऊपर प्रभाव पड़ा है, बहुत ही लोगों को परेशानी हुई है। On every facet of life, मतलब एक ही मतलब कि साइड में नहीं, हर चीज़ पे लोगों को बहुत ही इस चीज़ ने इफ़ेक्ट किया है। जैसे आपका जॉब्स है, पढ़ाई है, आपका बाहर नहीं जा सकते हैं, कहीं पे किसी से मिल नहीं सकते हैं, मतलब every facet of your life, हर आपके एंगल से अगर देखें तो हर साइड आपकी लाइफ की जो है उसको इसने इम्पैक्ट किया है। अब Young Minds, Young Minds conducted a survey to show how the mental health of young people has been affected during this time. तो यंग माइंड, अब यंग माइंड क्या है, ये एक यंग माइंड यूके का एक मेंटल हेल्थ चैरिटी है जो कि यंग लोगों के मेंटल हेल्थ पे वर्क करता है और उनको हेल्प करता है। सो, उन्होंने इस पेंडेमिक के टाइम पे उन्होंने एक सर्वे किया। सर्वे में जब लोगों से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं, तो उन्होंने इस सर्वे में दो हज़ार एक सौ ग्यारह, two thousand one hundred and eleven young people took part, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। उन्होंने इतने लोगों से बात की, which shows how the lockdown is not only impacting jobs and economy but also mental health. तो उसमें उन्होंने सर्वे के दौरान उन्होंने क्या पाया कि जो ये लॉकडाउन का जो टाइम है, लॉकडाउन ने उनके सिर्फ उनकी जॉब्स और इकोनॉमी को ही देश की नहीं इफ़ेक्ट किया है, बल्कि लोगों की मेंटल हेल्थ को भी बहुत हद तक इम्पैक्ट किया है।
अब write an interpretation in hundred to one twenty words on how lockdown in the times of COVID nineteen has affected affected the mental health of young people. So आपने हंड्रेड और twenty hundred to one hundred twenty words की आपकी लिमिट है, इससे ऊपर नहीं लिखना है 120 वर्ड्स तक ही लिखना है आपको। और जितना भी इंफॉर्मेशन जो आपके क्वेश्चन में जो भी आपको बार ग्राफ है, पाई चार्ट है, टेबल है, उसमें जितना भी जो भी आपको दिया गया है उसी को आपने इवेलुएट करना है, उसी को आपने एनालाइज करना है और बाद में उसको अपनी लैंग्वेज में लिखना है। बाहर से कोई भी इंफॉर्मेशन आपको ऐड नहीं करनी है, अपनी लैंग्वेज में उसी डेटा को, उसी जो फिगर्स दे रखी हैं उसी को आपने बहुत ही क्लियर एंड क्रिस्प लैंग्वेज में लिखना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। Impact of lockdown and COVID nineteen, तो ये टॉपिक है हमने लिया है, बहुत ही करंट टॉपिक है। सो अब इसमें देखते हैं इस डेटा को। देखिए यहाँ पे ये एक आपको दिया गया है, डेटा दिया गया है, ये इसमें कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, इसमें आपको कलर वाइज समझाया गया है, ऊपर अलग से लिखा हुआ है। अब ये 27% जो है ब्लू में दिया है, मच वर्स, जिनकी हालत बहुत गंभीर हुई है, बिट वर्स, रेड में 45 वर्स, जिनको फ़र्क तो पड़ा है, उनकी भी हालत वर्स हुई है, वर्स मतलब बैड हुई है पहले से, लेकिन थोड़ी ज़्यादा नहीं हुई है, कम हुई है, पर अफेक्ट वो भी हुए हैं। 15% लोग बोलते हैं, जितने भी लोगों का 2111 लोगों के ऊपर ये परसेंटेज है, उन्होंने बोला कि हमें तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा है, नो डिफरेंस, हमारी लाइफ पे कोई इतना असर नहीं पड़ा है, हम पहले जैसे थे, हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसके बाद पर्पल में बिट बेटर है, उसके बाद नेक्स्ट थ्री परसेंट है, उन्होंने बोला कि हम तो बेटर हैं, मच बेटर है पहले से। ठीक है, तो आगे देखते हैं इस सैम्पल आंसर इस क्वेश्चन का कि how COVID nineteen impacted people. So यहाँ पे देखिए अ रीसेंट सर्वे, अभी आपके क्वेश्चन में जो वर्ड्स दिया वो उसी को आपने, ये इंट्रोडक्शन है पर आपने अलग से सेपरेट पैराग्राफ में नहीं लिखना है, आपने उसी को पैराफ्रेज करना है, आपने सिनोनिम्स यूज करके। अब recent survey conducted by Young Minds, Young Minds ने किया, इसको तो चेंज नहीं करना है क्योंकि यंग माइंड्स ने सर्वे किया है। Highlights the adverse effects, negative impacts जो है of the 2020 lockdown, COVID nineteen और लॉकडाउन 2020 लॉकडाउन, इसको आपने ऐसे लिख दिया। A recent survey conducted by Young Minds highlights the adverse effects of the 2020 lockdown. तो ये आपका वन और टू लाइन से ज़्यादा आपने इंट्रोडक्शन नहीं लिखनी है, उसी को पैराफ्रेजिंग करनी है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। द स्टडी इलास्ट्रेट्स, स्टडी जो आपको उसमें डायग्राम में या उसमें चार्ट में दिखाया गया, इलास्ट्रेट्स स्टडी शोज That more than twenty five अब ट्वेंटी सेवन आपने क्या करना है कि जो भी डेटा दिया होगा ना बार बार अगर आप उस ग्राफ पे नहीं भी जा रहे हो तो आपने क्या करना है, अपने पहले से साइड में प्रैक्टिस करते हुए एक नोट कर लेनी है सारे डेटा फिगर्स हैं कि कितने पर। अब यहाँ ट्वेंटी सेवन परसेंट दिया गया तो आप ट्वेंटी सेवन परसेंट को हमने कैसे चेंज करके वर्ड्स में लिखा है, more than twenty five more than twenty five percent मतलब कि हमने लैंग्वेज चेंज, हमने फिगर्स चेंज नहीं किया है, बट हमने ट्वेंटी सेवन को मोर देन ट्वेंटी फाइव परसेंट करके लिख दिया है। Of the people including two thousand one hundred eleven लोगों का twenty five percent, more than twenty five twenty seven percent लोगों ने कहा है in the survey felt depressed. तो ये हमने अपने पास से कुछ भी नहीं लिखा, ये तो वहाँ पे लिखा हुआ है, बताया गया है कि इतने लोगों ने बोला है, उन्होंने खुद बोला है, हमने नहीं बोला। तो आपने उन्हीं की लैंग्वेज को अपनी लैंग्वेज में लिखना है कि more than twenty five percent of the people included in the survey, क्योंकि सर्वे के लोग ही हैं, फेल्ट डिप्रेस्ड मच वर्स मतलब वो बहुत ही डिप्रेस हुए हैं, which is indeed an alarming number, जो कि बहुत ही डेंजरस नंबर है। It's quite a big number. So आगे adding to that almost half of the almost forty five percent को हमने क्या लिखा है, ऑलमोस्ट हाफ, फिफ्टी परसेंट होता है हाफ, तो ऑलमोस्ट हाफ हमने देखिए लैंग्वेज, हमने कौन सी लैंग्वेज यूज़ की, फंक्शनल लैंग्वेज यूज़ करनी है हमने। इंपॉर्टेंट ये वर्ड्स ही हैं जो आपको पूरे मार्क्स दिलवाएंगे, सिंपल लैंग्वेज नहीं यूज़ करनी है। ऑफ the respondents, respondents मतलब जो सर्वे में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, एडमिटेड, उन्होंने ये एडमिट किया to feeling worse than before, forty five percent ने ये किया कि हम तो पहले से भी ज़्यादा, मच वर्स, बिट वर्स, तो उन्होंने बोला है। So adding to that almost half of the respondents admitted to worse than before. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद है फिफ्टीन परसेंट, पंद्रह परसेंट लोग हैं, उन्होंने ये क्या क्लेम किया है, वेरी स्मॉल परसेंटेज। अब हमने ये वर्ड एक यूज़ कर दिया वेरी स्मॉल परसेंटेज, क्योंकि उससे अगर कंपेयर करें, क्योंकि कंपैरिजन ही तो करना है, एनालाइज ही तो करना है, analytical paragraph में क्या करना है, हमने कंपैरिजन ही तो करना है, कहाँ पे कितना ज़्यादा है, कहाँ पे कितनी ग्रोथ हुई, कहाँ पे कितने परसेंट लोगों ने, कितने प्रतिशत लोग उसमें क्या क्लेम करें, कितने प्रतिशत जो है वो आ, किसी आ, मतलब कि अगर आ, कितने प्रतिशत ग्रोथ हुई है, कितने प्रतिशत लोग जो हैं वो उन पे कोई असर नहीं हुआ, कितने प्रतिशत लोगों की सेहत पे जो है फ़र्क आया है। तो ये सारी हमने एनालाइज करके कंपेयर करना है। तो अस वेरी स्मॉल पर ये लैंग्वेज हमारी अपनी है, very small percentage of fifteen percent claimed that the lockdown made no difference in their wellbeing, उनकी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ा है। Amidst the lockdown only thirteen percent, अब टेन परसेंट और थ्री परसेंट को मिला के जिन्होंने कहा कि हम तो बेटर हैं, क्लेम टू फील बेटर, उन्होंने कहा कि लॉकडाउन ने आ, हमें तो आ, कोई मतलब कि अफेक्ट नहीं किया, हम तो बेटर हैं। विद मोर रिलैक्सेशन, क्योंकि घर पे रहते हैं, काम पे नहीं जाना, ऑनलाइन वर्किंग है, काम किया किया, नहीं किया नहीं, एंड रिजुविनेशन, हमारे को तो मतलब कि ठीक है, हम बहुत बढ़िया हैं, मज़े में हैं, घर पे बैठ के ऑनलाइन वर्क कर रहे हैं, पढ़ाई करने को मन करता है कर रहे हैं, स्कूल नहीं जाना है, ऑफिस नहीं जाना है, सैलरी मिल रहा है, तो हमें तो कोई, हम तो बहुत बढ़िया ठीक है। In contrast to the large, अब ये लार्ज आपको हमेशा जब भी हमें एनालिटिकल पैराग्राफ करना, हमें मैक्सिमम और मिनिमम को बताना है, कंपैरिजन जो करना है, क्योंकि ये कंपैरि क्वेश्चन ही कंपैरिजन का है। Large number of people who feel worse, those who claim to feel much better are negligible. अब उनके मुकाबले में अब twenty five percent, twenty seven percent plus forty five percent, तो कितना हो गया ये आपका हो गया सिक्सटी टू परसेंट हो गया। फोर्टी फाइव प्लस आपका ये ट्वेंटी सेवन परसेंट कितना हो गया। तो इसको आपने आ, मतलब कि आ, ये वो क्लेम कर रहे हैं तो वो उसके कंट्रास्ट में, कंट्रास्ट ही तो बताना है। तो वो क्या कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि हम लोग जो हैं मतलब कि बेटर हैं, तो जितने वर्स सिचुएशन हुई है और जितने आपके आ, आ, लोगों लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उनका बहुत ही ज़्यादा कंट्रास्ट है, मतलब बहुत डिफरेंस है। तो 45 प्लस 27 72 परसेंट हो गया, तो ये परसेंटेज में है, 62 नहीं 70 परसेंट हुआ, 72 परसेंट, फोर्टी और फाइव प्लस ट्वेंटी सेवन, तो हमने इसको लिखा है नियरली फिफ्टी परसेंट, फोर्टी फाइव को, और आपका मोर देन ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ये आपका हो गया सारा सेवेंटी टू परसेंट परसेंटेज में, नंबर में नहीं, ठीक है। Two thousand one hundred and eleven लोगों का जो इतना परसेंटेज है, जो लोग हैं वो, तो ये कंट्रास्ट में हमने बताया लास्ट पैराग्राफ, ठीक है। ये समराइज करते हुए हमने amidst the lockdown only thirteen percent claim to feel better with more relaxation and rejuvenation. In contrast, अब ये हमारी क्लोजिंग लाइन है, तो क्लोजिंग लाइन को हमने कुछ वर्ड्स हैं फंक्शनल जो हमने यूज़ करने हैं, और हमने क्रिएटिव राइटिंग बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ये ऐसे नहीं है, स्टोरी नहीं है, ये पैराग्राफ है, और पैराग्राफ की फॉर्म में करेंगे तो फुल मार्क्स मिलेंगे। तो इस तरह से आप करेंगे, और भी सैम्पल क्वेश्चंस की वीडियो हम लाएंगे, तो इस तरह से आप करेंगे तो आपको मार्क्स जो है पूरे मिलेंगे। In other words the survey is an indication, अब दूसरे वर्ड्स में वो कह रहे हैं कि सर्वे जो है ये इंडिकेशन है एक, that more needs to be done, कि और इस, अब ये लास्ट में हमने कंक्लूड करके लिखा कि इन अदर वर्ड्स जो कि that more needs to be done to ensure that the mental health of, ये सर्वे के बाद उन्होंने ये बताया कि हम, हाँ, मतलब कि जो लोगों की हेल्थ जो है इस तरह की इमरजेंसी में टू बी मोर, बहुत कुछ हमें करना पड़ेगा।
In other words the survey is an indication. Survey क्यों किया गया है? लोगों से बात करी गई है, जिससे कि इतने लोगों से बात करके हमें पूरे जो किया है वर्ल्ड के लोगों की हेल्थ के बारे में पता चलता है। सर्वे तो इसीलिए किया जाता है। कितने सर्वे होते हैं, तभी तो ये सर्वे के बाद काम होता है। तो इसका मतलब हमें लोगों का पता चलता है। Mental health of people stay strong, तो कुछ करना पड़ेगा ताकि जो लोगों की हेल्थ है वो स्ट्रांग रहे ड्यूरिंग इमरजेंसीज। इस तरह की जो इमरजेंसीज आती हैं उसके दौरान तो कुछ हमें सरकार को, हमें खुद के लेवल पे और कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के और ये इंस्टीट्यूशंस हैं यंग माइंड्स की तरह जो कि लोगों पे काम करते हैं, तो हमें वो कह रहे हैं कि हमें और भी बहुत कुछ करना पड़ेगा। तो इस तरह से हमने इसको इंटरप्रेट करना है, इसको लैंग्वेज में लिखना है। Okay, thank you.